नमस्कार। डी मार्ट डिस्काउंट के रूप में मशहूर, यह ना होली देखता है ना दिवाली देखता है, बस इसके स्टोर पर आपने देखना हमेशा डिस्काउंट चलता रहता है। फिर भी ये अदर स्टोर से प्रॉफिट में है। आप रिलायंस की बैलेंस शीट देखना, रिलायंस स्टोर की, विशाल मेगा मार्ट की देखना, वी मार्ट की देखना, बिग बाजार की देखना, सबसे ज्यादा प्रॉफिट में डी मार्ट का स्टोर है। इतना ज्यादा डिस्काउंट देने के बाद में भी डी मार्ट इतना प्रॉफिट में कैसे, किस कारण से डी मार्ट इतना प्रॉफिट में है, यह अपन देखेंगे। Radhakishan Damani अपने स्टोर में ऐसा क्या करते हैं जो दूसरों से ज्यादा प्रॉफिट में रहता है? आखिर उनकी क्या रणनीति है, क्या स्ट्रेटेजी है, अपन देखते हैं। आइए, Radhakishan Damani का डी मार्ट का स्टोर एक भी स्टोर किराए पे नहीं चलता है। सबसे बड़ी उनकी पॉलिसी यह है कि कोई भी स्टोर किराए पे नहीं चलाना। उनके 99% स्टोर खुद की बिल्डिंग में चल रहे हैं। उनका मानना है कि अगर अपन किराए देंगे तो वो किराए से अगर अपन बचत करेंगे तो वो किराया प्रॉफिट में जाएगा। उनके सबसे बड़ा रूल्स और सबसे बड़ी पॉलिसी यही है कि उनका कोई भी स्टोर किराए पे नहीं चलता है। वो खुद की ज़मीन खरीदते हैं, उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करते हैं, फिर अपना स्टोर लगाते हैं। Radhakishan Damani की यही पॉलिसी है। ये अपने स्टोर में डी मार्ट ज़्यादा ब्रांड नहीं रखता, ध्यान रखना। आप डी मार्ट के स्टोर में गए होंगे तो डी मार्ट ज़्यादा बड़े-बड़े ब्रांड अपने स्टोर में नहीं रखता। डी मार्ट का मानना है कि अगर ज़्यादा ब्रांड होता है तो कस्टमर गुमराह होता है, कस्टमर को पता नहीं पड़ता कि यार कौन सा ब्रांड खरीदो। डी मार्ट क्या करता है, डी मार्ट ज़्यादा से ज़्यादा अपना खुद का ब्रांड रखता है अंदर। उसका मानना है कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर ब्रांड होना है, ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांड अगर आप अपने स्टोर में रखोगे तो कस्टमर कंफ्यूज होगा, कस्टमर सही तरीके से बाइंग नहीं कर पाएगा। इसीलिए डी मार्ट ज़्यादा ब्रांड अपने स्टोर में नहीं रखता है। डी मार्ट की पॉलिसी है कि स्टॉक को जल्दी से जल्दी खत्म करना। डी मार्ट की कोई भी इन्वेंट्री 30 दिन के अंदर अंदर खत्म हो जाती है और दूसरे स्टोर्स की इन्वेंट्री तकरीबन 70 दिन तक चलती है। डी मार्ट की यही पॉलिसी उसे सबसे आगे लेके जाती है। डी मार्ट का मानना है कि जितना ज़्यादा जल्दी हो सके टर्नओवर जितना ज़्यादा करो, माल को निकालने की कोशिश करो, माल को पेंडिंग रखने की कोशिश मत करो। इसीलिए डी मार्ट डिस्काउंट पर डिस्काउंट देता है और माल को निकालता रहता है। अपने अंदर जो पड़ा हुआ स्टॉक, उसको स्टॉक को लंबा नहीं चलाता। ये डी मार्ट की सबसे बड़ी पॉलिसी है। डी मार्ट की सबसे बड़ी पॉलिसी वेंडर्स और सप्लायर को खुश रखता है। डी मार्ट अपने वेंडर्स और सप्लायर को तुरंत पेमेंट करता है। कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या आती है तो तुरंत सोल्व करता है। तो उसके वेंडर्स, उनके सप्लायर डी मार्ट से खुश होते हैं और डी मार्ट को अच्छे अच्छे प्रोडक्ट डी मार्ट को प्रोवाइड करवाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि डी मार्ट हमारा ख्याल रखता है तो हम भी डी मार्ट का ख्याल रखेंगे। तो सबसे बड़ी एक पॉलिसी डी मार्ट की यह भी है कि उनके वेंडर्स और सप्लायर्स डी मार्ट से खुश रहते हैं।
D mart की सबसे बड़ी पॉलिसी ये है, ज़्यादा से ज़्यादा शोरूम खोलने की होड़ डी मार्ट में नहीं है। डी मार्ट का मकसद क्या है? कम शोरूम खोलना, लेकिन जितने शोरूम हो उतने प्रॉफिट में होना। डी मार्ट 2002 में आया था और अभी ऑल ओवर इंडिया में 400 स्टोर हैं। रिलायंस 2006 में आया और अभी ऑल ओवर इंडिया में 10,000 स्टोर्स हैं। तो कितना डिफरेंस है डी मार्ट और रिलायंस स्टोर में। डी मार्ट सबसे सक्सेसफुल है, फिर भी उसने अपने ज़्यादा से ज़्यादा डी मार्ट स्टोर नहीं खोले, बहुत कम स्टोर खोले और बहुत सेलेक्टेड जगह पर खोले। रिलायंस डी मार्ट के बाद में आया, लेकिन, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा स्टोर खोलते गए और 10,000 स्टोर खोल दिए। लेकिन फिर भी आज क्या है, आज प्रॉफिट के मामले में डी मार्ट रिलायंस से आगे। क्यों? क्योंकि डी मार्ट की इसी पॉलिसी की वजह से। डी मार्ट का मानना है कि कम स्टोर हो लेकिन प्रॉफिट में हो, ज़्यादा स्टोर खोलने की होड़ में शामिल मत हो। इसके अलावा डी मार्ट के ज़्यादातर स्टोर आपने देखे होंगे मिडिल क्लास एरिया में होता है। डी मार्ट ज़्यादा हाई फाई इलाके में अपने स्टोर नहीं खोलता है। डी मार्ट अपने कस्टमर को पता है, डी मार्ट को पता है कि मेरे कस्टमर कैसे हैं, डी मार्ट को पता है कि मेरे customer only middle class family के हैं। आपने देखे होंगे रिहायशी इलाकों में डी मार्ट के शोरूम नहीं होते हैं, डी मार्ट के स्टोर नहीं होते हैं। डी मार्ट के स्टोर वहीं होते हैं जहां मिडिल क्लास फैमिली होती है और वहीं उनका कस्टमर बेस होता है डी मार्ट का, और डी मार्ट उसी के ऊपर फोकस करता है। तो डी मार्ट के कुछ ऐसी पॉलिसीज हैं कि इन वजह से डी मार्ट दूसरे स्टोर से ज़्यादा प्रॉफिट में है। दूसरे स्टोर्स और दूसरे स्टोर डी मार्ट की बनिस्बत कम डिस्काउंट देते हैं, कम ऑफर देते हैं, फिर भी वो डी मार्ट से आगे नहीं निकल पाते हैं। डी मार्ट इतने ऑफर देता है, इतने डिस्काउंट देता है, फिर भी प्रॉफिट के मामले में दूसरे स्टोर से आगे रहता है। किस कारण से? इन छह पॉलिसी की वजह से, इन सिक्स रणनीति की वजह से डी मार्ट दूसरों से अपने आगे रहता है और ज़्यादा प्रॉफिट कमाता है।